इंद्र जीत श्टेडी पॉइंट में आप सभी का स्वागत है हम पर रहें NCRT क्लास 9 अध्याय 3 नाच्चिवाद और हिटलर का उदय भाग 5 जिसमें हम लोक तंत्र का ध्वन्स पढ़ेंगे कि लोक तंत्र को किस तरव खतम किया गया वहां से और कैसे उनकी सत्ता को खतम मतलब लोक तंत्र का जो सत्ता होता है पार्टी वाला उसको खतम कर दिया गया 30 जनवरी 1933 को राष्टपती का नाम था हिडन वर्ग ने हिटलर को चांसलर का पद भार सम्हालने का नेवता दिया कहिया 30 जनवरी 1933 को राष्ट्पती महा के जो थे राष्ट्पती का नाम था Hidden वर्ग उन्होंने कहा कि व्वाइस चांसलर का पद आप समालो निवताद या हिटलर को यह मंत्री मंडल सबसे सक्तिसाली पद था यह छादा है चांसलर का विग व्वाइस चांसलर का बहुत मतला समयों कि राष्ट्पती के बाद इसी का प्वाण ज़ादा है चांसलर का तब तक नाथे पार्टी रूडीवादियों को भी अपने अध्यादेश से जोर चुकी थी और जो हिटलर का बनाया हुआ नाथसिय पाटी थी वो रूडिवादियों को भी अपने में जोर लिया था उनके अध्यदेशों को भी जोर लिया था क्या-क्या उनके विचार हैं उनके निजद हैं सारे चीज को अपने में मिला लिया था सत्ता हासिल करने के बाद हिटलर ने लोक तंत्रिक सासन के रचना और संस्थाओं को भंग करना शुरू कर दिया जब सासन सत्ता उसके हाथ में आ गया तो लोक तंत्र का सासन उसने भंग करना चालू कर दिया क्या कर दिया लोक तंद्र का जितना भी सासन होता था उनके सन्रजना अस्थान सा भंग कर देता था फरवडी माह में जर्मन संसद भवन जो महा कर जर्मन में संसद भवन था संसद भवन में हुए रहस्य में अगनी कांड से उसका रास्ता और असान हो गया था संसद में आग लग गया अगनी कांड इससे उसका रास्ता और साफ हो गया था 28 फरवरी 1933 को उपर कितना तारिक है 30 जनवरी अब यहाँ पर है 28 फरवरी 1933 को जारी किये गए अगनी अध्यादिस इसको बोलते थे फायर डिग्री फायर डिग्री के जड़िये अभिव्यक्त प्रेस एवं सभा करने की अजादी जैसे नागरिक अधिकारों को अनिश्चित काल के लिए निलंबित कर दिया गया जो नागरिकों को सभा करने भासन देने प्रेस को अजादी जो थी और Constitution का जो राइट होता है समिधान का उसको तो खतम कर दिया गया निलंबित कर दिया गया मतलब जब तक अपात कालिन रहेगा कुछ समय के लिए अनिश्चित काल मतलब जब तक निश्चे ना बता दिया जाए कि अब सारा कानून वापस ले लिया गया है तब तक और 28 मतलब ठीक से 28 दिन भी नहीं हुआ था और जर्मनी में ये हाल था वाइमन सम्मिधान में इन अधिकारों को काफी महत्तोपुन अस्थान प्राप्त था बहुत ज़्यादा इसके बाद हिटलर ने अपने कटर सत्रू कम्यूनिटों पर निशाना साधा जो उनके कटर सत्रू थे समाजवादी जिसको बोलते थे कम्यूनिटी कम्यूनिस्ट पार्टी उसका तो कटर विरोधी था जहिसे में रसिया और रूस आज रसिया रूस एक ही सीज है अलग-अलग तो है नहीं ज्यादा तर कम्यूनिटों को रातो रात कैंप में भेज दिया गया उनको एक तरह से वहाँ पर एक कंसेंट्रेशन कैंप था वहाँ पर डाल दिया गया उनको भेज दिया गया कम्यूनिष्टों का बरबर दमन किया गया जितने भी कम्यूनिष्ट से समाजवादी उनका बहुत ज़्यादा दमन को दबाया गया उन पर अत्यचार किया गया लगवक पांच लाग की आबादी वाले ड्यूमस डैयूस लडार्प सहर में गिरफतार किये गए लोगों के बीच वहाँ पर देखो जब गिरफतार किया जाता है किसी को देखने वाले तो देखते हैं तो गिरफतार करने वालों के बीच खुची मतलब उनके बीच खुची 6800 फाइलों में से 1400 सिर्फ कम्मूनिटोज गिती मतलब जितने वी गिरफतार किये गए लोग उनके बीच में केवल उसमें से कम्मूनिटी जितने वी थे Communist Party के मतलब जो दूसरे देश के हो सकते है समाजवादी या आम्द भासा में बोला जा सकता है तो उसमें से 1400 सिर्फ Communito थे Communisto टोटल में 6808 में नाथियों ने सिर्फ Communisto का ही सफाया नहीं किया केवल वो यही एक समाज था यही एक संगठन था उसी का सफाया नहीं किया नाथियों शासन ने कुल 52 किसम के लोगों को अपने दमन का निसाना बनाया था 52 परकार के लोगों को उसने अपने निसाना का पातर बना लिया दमन करेंगे अब इनका तीन मार्ज एक महिने बाद तीन मार्ज मार्च 1933 को प्रसिद्ध विसेस अधिकार अधिनियम इसको बोलते थे enabling act क्या बोलते थे enabling act पारित किया गया कब 3 मार्च 1933 को इस कानून के जरिये जर्मन में बकाइदा ताना साही अस्थापित कर दी गई इस कानून लाकर प्रसिद्ध विसेस अधिकार अधिनियम लाकर ताना साही एक तरह से अस्थापित कर दिया गया देश में इस कानून ने हिटलर को संसद को हासिय पर ढखेलने और किवल अधिया देशों के जरिये सासन चलाने का निरंकुस अधिकार प्रदान कर दिया मतलब एकदम अब अजादी मिल गया उसको जैसा काम करना है वैसा कर सकता है हिटलर को नापसिय पार्टी और उससे जुरे संगठनों के अलावा सभी राजनितिक पार्टीयों और ट्रेट उनियनों पर पावंदी लगा दी गई अब देखों यहाँ पर जो हिटलर का संगठन था उसके अलावा जितने भी राजनितिक पार्टी थे ट्रेट उनियन था मत बैपारी संगठन उन सब पर पावंदी रोक थाम लगा दिया गया था अर्थ ब्यवस्था, मीडिया, सेना और नियाईपालिका पर राज्य का पूरा नियंतरन अस्थापित हो गया अर्थ ब्यवस्था, सब राज्य के अंदर मीडिया भी जदा नहीं काउं को कर सकती है सेना भी ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया मतलब अपने मन से कुछ नहीं कर सकते हैं नगरपालिका का सारा सकती छिन लिया गया सब कुछ कंट्रोल नियंतरन में ले लिया गया था नया सब्द Constance सौरी Constance सन कायम जो उपर बढ़े ना Constance सन कायम इसका मतलब होता है ऐसे अस्थान जहां बिना किसी कानोनी प्रक्रिया के लोगों को कायद रखा जाता था इस कायम पे मैं एक तरह से जेल जमज लो ये Constance कायम बिजली का करेंट दोड़ते कटीरे तारोग से घिरा रहते थे ये जहां भी कायम था उसे में बिजली भी था उसे में बिजली आ चुका था चारो तरफ से बिजली का करेंट उस तार में था कि कोई इहर से उधर भाग नहीं सकता है पूरे समाज को नात्सियों के हिसाब से नियंत्रित और बेवस्थित करने के लिए बिशेस निगरानी और सुरक्षा दस्ते गठित किये गए सुरक्षा भी था बहुत ज़्यादा कि यहां से कोई भाग ना जाए पूरी नजर रखी जाती थी पहले से मौजूद हरी वर्दीधारी पुलिस वहाँ पर हरी वर्दीधारी पुलिस थे उसके बाद स्मौट पुटर्स जिसको बोलते हैं S.A. S.A. के अलावा गोस्तापो जिसको गुप्तचर राज्य पुलिस उसको बोलते हैं गोस्तापो फिर है S.S. अपराद नियंतरन पुलिस फिर से सुरक्षा सेवा जिसको बोलते थे SD का भी गठन किया गया वहीं पर सारे फोर्स का गठन किया गया महापर इन नौ गठित दस्तों को बेहिसाब और सम्मिधानिक अधिकार दिये गए अब उनको जो नया ये दस्ता तयार किया गया था उनको सम्मिधान से नहीं और सम्मिधानिक तोर पर उनको बहुत ज़़ा अधिकार ताक्षत दिया गया था इनी के वज़ा से नात्सिय राज को एक खुखार अपराधी राज्य की छवी प्राप्त हुई यही जो नात्सिय राज इजराईल था जर्मनी जपान उगरा सब उसमें आते थे न तो एक तरह से यह ताना साही के और खुखार अपराधीक राज्य में इसकी गिंती होने लगी गोस्तापो के यंत्रना जो उनके गुप्चचर थे गुप्चचर राज्य पुलिस तो गोस्तापो के यंत्रना ग्रिहों में किसी को भी बंद किया जा सकता है बंद किया जा सकता था ये नए दस्ते किसी को भी यातना गडियों में भेज सकते हैं यातना गडियों मतलब क्या है एक चेमबर था रूम servus जिसमें आदमी को भर कर और जहरी ले गह चोड़ दिया आती थी उसको मरने के लिए किसी को भी बिना कानूनी करवाई के देश निकाला दिया जा सकता था या गिरहतार किया जा सकता था डंड की आसंका से मुक्त पुलिस बरो ने निरंकुस और निर्पेक्ष सासन का अधिकार प्राप्त कर लिया था एक दम ताना साही एक तरह से पूरा ताना साही हो गया था जर्मनी में फिर देखो पुना गठन पुना निर्मान किस तरह फिर से निर्मान हुआ हिटलर ने अर्थ बेवस्था को पटरी पर लाने के लिए जिम्मेदारी अर्थ बेवस्था फिर से निर्मान कड़ाया गया हिटलर ने अर्थ ब्यवस्था को पट्री पलाने के लिए जिम्मेदारी अर्थ सास्त्री हलम मार साखत को सौपी उनका नांत हलम मार साखत को दे दिया कि आप अर्थ ब्यवस्था को ठीक करो साक्त ने सबसे पहले सरकारी पैसे से चलाए जाने वाले राजजगार जितने भी सरकारी पैसे से रोजगार चलता था समवर्धन कारेकरम के जरिये 100% उत्पादन और 100% रोजगार उपलब्द कराने का लक्ष तै किया कि एदम 100% 100% हम रोजगार देंगे और यहां से उत्पादन करेंगे ऐसा महापकर कारेकरम को भी लगाया गया मसहूर जर्मन सुपर हाइवे और जनता की कार फोक्सबैगन इस परियोजना की देन थी अब देखो उस समय जर्मन में सुपर हाइवे बनाया जला था तम अच्छा अच्छा हाइवे बनता था गारियां तो बनते थी कार भी बनते थे फोक्सबैगन इस परियोजना की देन थी जो आप एमबेस्टर जैसा गारी आप देखते हो न वो जर्मनी कहीं आया हुआ था बिदेशी नीती के मोर्चे परफी हिटलर को फोरण कम्यावी मिली 1933 में उसने लीग ओफ नेशन से पला जहर लिया था और अपने आपको अलग कर लिया क्योंकि उसे कम्यावी भी बहुत ज़्यादा मिल रहा था अर्थ बेवस्था और विदेशी नीती के मामले में 1936 में जब 1936 आगया तिन साल बाद 1936 में राइनलैंड पर दोबारा कबजा किया और एक जन एक समराज्य एक नेता के नारे की आर में 1938 में अस्टेडिया को जर्मनी में मिला लिया एक जन एक समराज्य एक नेता का नारा देकर सबको अपने में मिला लिया इसके बाद उसने अब देखों यहाँ पर जो देश का नाम है चेकोश लोवाकिया चेकोसलोकिया के कपजे वाले जर्मन भासी इसको बोलते थे सुडान सुडेंटल लैंड सुडेंटल लैंड प्रांत पर कपजा किया और फिर पूरे चेकोसलो भी किया को हरप लिया जितने भी चेकोसलेविया वहाँ पर था जितना भी जगा था उसका पूरा हरप लिया इस दोरान उसे इंगलेंड का भी खामोश समर्थन मिल चुका था और इंगलेंड भी उसे मतलब सामने आकड़ता नहीं लेकिन अंदुरुनी तोर पर उसकी मदद करता था हिटलर की क्योंकि इंगलेंड की नजर में वरसाय की संधी के नाम पर जर्मनी के साथ बड़ी नाइंसाफि हुई थी क्योंकि वरसाय संधी जब हुआ था तो बहुँ ज़़ादा पैसा चुका रह परता था जर्मनी को घरेलू और बिदेसी मोर्चे पर जल्दी जल्दी मिली इन कम्याबियों से ऐसा लगता कि देश के नियती अब पलटने वाली है मतलब सब किसी को आसा भी हो गया था कि अब देश के नियती जो है अब पलट जाएगा अब तो कुछ भी हो जाए अब पलटना ही है यह चितर देखो गारी में बैठी एक लड़की है उस समय भी फैसन में है लोग चितर दस पोस्टर से घोसना आपकी फोक्सवागन फोक्सवागन एक गारी का नाम था इंबास्टर था उसके छत कुड़ादों हो गया फोक्सवागन इन पोस्टरों के जड़िये यह असास कराने की कोशिस की जाती थी कि अब आम मजदूर भी कार खड़िद सकते हैं मतलब जो मजदूर हैं वह भी अब कार खड़िद कर भूम सकते हैं कैसे क्योंकि रोड ठेक हाईवे बनी गया था और गारी भी बन गया था अब दिक्का थी किस बात का है इने को पीला कलर का है वरियल जर्मनी थी यह भी जर्मनी का भाग है मेन धूरी सकतियों को मदद देने वाले देश और जो गुलावी कलर के ही यह लोग मदद करते थे जर्मनी के और जर्मन कबजे वाले इलाके जितना भी ग्रिन दिख रहा है इस पर जर्मनी ने कबजा किया था इटली और उसका इलाका और तोत्ता कलर का जो है सुगा कलर का हलका ग्रिन तो वो इटली का भाग है और बुलु आला तथष्ट देश जर्मनी का ओरिजिनल देश यही नहीं छोरो यह सब नहीं है क्योंकि वो आलाग आलाग देश है यही है सोवियत संग, सोवियत संग में कितने देश थे? एक, दो, तीम, चार, पांच, साथ, आख, नौ, दा, से, गारा, बार, तेरा, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 31, 30, 31, 30 के करीब में थे वहापे नाचिय सत्ता का विस्तार इवरोप 1942 1242 लेकिन हिटलर यही नहीं रुका आगे भी बढ़ना था ना उसको साक्त ने हिटलर को सलाह दी की सेना और हतियारों पर ज्यादा पैसा खर्च न किया जाए क्योंकि सरकारी वजट अभी भी घाटे में चल रही थी उसने बोला मतलब उनके अर्थ ब्यवस्था मंत्री जो थे वो बोले कि भाई अभी मत करो नहीं तो दिक्कत हो जाएगी लेकिन नाथ्यय जर्मनी में एटिहात पसंद लोगों के लिए कोई जगह नहीं थी और नाथ्यय नीती में नाथिय जर्मनी में जो इहतियात ब्रखते हैं कि मतलब एक तरह से सोचते हैं कि भविस्य में क्या होगा उर्दू सब्ध है इहतियात तो लोग इहतियात पसंद ही नहीं करते थे गुंजाई सी नहीं कि आगे क्या होगा अभी जो हो रहा है वही होगा साक्त को उनके पद से हटा दिया गया और अर्थ विवस्ता के जगान से साक्त को हटा दिया गया acceptance समझ लो suspend कर दिया गया हिटलर ने अर्थिक संकट से निपठने के लिए युद का विकल्प चुना वो चाहता था कि आर्थिक संकट को दूर कब किया जा सकता है जब हम युद्ध को युद्ध लड़े वो राष्टिय सीमाओं का विस्तार करते हुए ज्यादा से ज्यादा संसाधन इकठा करना चाहता था इसी लक्ष को ध्यान में रखते हुए सितंबर 1949 में उसने पोलेंड पर हमला किया उसकी वज़ा से फ्रांस और इंगलेंड के साथ भी उसका युद्ध शुरू हो गया सितंबर 1940 में जर्मनी ने इटरी और जपान के साथ एक तिरपक्षिय संधी पर हस्ताक्षर किया तिरपक्षिय मतर्च तिनों का एक समान तिरपक्षिय संधी पर हस्ताक्षर किया क्योंकि इसमें तिन देस आते थे चर्मनी और जपान तो पर युद्ध आहई कर दिया, हस्ताक्षर कर दिया, चल भाई, अब मिला कर काम करेंगे इसी संदिश से अंतराष्टिय समुदाय में हिटलर का दावा और मजबूत हो गया यूरोप के ज़्यादा तर देशों में नाचिय जर्मनी का समर्थन करने वाली कठपुतली सरकारे बिठा दी गई थी और उसके बाद चले जब आप जर्मनी में तो जर्मनी के समर्थन वाली कठपुतली सरकार को कहा बैठाया गया अंतराष्टिय समुदाय के नहीं यूरोप में बैठाया गया था यूरोप के गदी पर हिटलर का कठपुतली ही बैठा दिया गया था कि तुम जो बोलेंगे वही करो जैसे सोनिया गाद ही कठपुतली मनमुहन सिंग डॉक्टर मनमुहन सिंग वो जो मन करता था उधर से बोलेंगे लोग तब पीम कर पाएं अब हिटलर ने अपना सारा ध्यान पुल्वी यूरोप को जितने में जितने के दिर्गेकालिक सपने पर केंद्रित कर दिया कि पूरब काब जितेंगे वह जर्मन जनता के लिए संसाधन और रहने के लिए जगह का इंतिजाम करना चाहता था जुन 1941 में उसने सोवियत संग पर हमला किया या हिटलर की एक एतिहासिक बेवकूफी थी हमला करके कहाँ पर सोवियत संग को मतलब पुल्वी मोर्चे पर हमला कर दिया इस आकर्मन से जर्मन पश्मी मोर्चे पश्मी का जो मोर्चा था उस पर ब्रिटिस वायू सैनिकों के बंबारी की चपेट में आ गया पश्म में ब्रिटिस सरकार ने वहाँ पर बंबारी कर डा ली जब कि पुल्वी मोर्चे पर सोवियत संग जर्मन को जितने भी जर्मन थे वाहल दसैनिक तो जर्मनों को नाको चने चबुआ रही थी मत्दब वहाँ पर एकदम उनको धर हजाहीं कर दे रही थी बार बार सोवियत लाल सेना ने अस्तालिन गराद में जर्मन सेना को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया सोवियत थे जब सोवियत संग उसने जर्मनी सेना को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया कहां पे अस्तालिन गराद में सोवियत लाल सैनिकों ने पीछे हटते जर्मन सिपाहियों का आखिर तक पिछा किया और अंत में वह बर्लिन के बिचोवित जा पहुंचे फिर से पिछा करते करते बर्लिन चले गए इस घटना करम ने अगली आधी सदी के लिए 5 साल के लिए समूचे पुर्वी यूरोप पर सोवियत बर्चस्व अस्थापित कर दिया मतलब 5 साल के लिए सोवियत बर्चस्व जर्मनी और कहां पर एक जगा और था जिसको बोलते थे बर्लीन तो बर्लीन पर सब कबजा कर लिया सोवियत संग अमेरिका इस यूद में फसने से लगतार बचता रहा था तब नहीं चाहता था कि हम इस यूद में पड़े अमेरिका पहले विस यूद के वज़ा से पैदा हुए आर्थिक समस्याओं को दोबारा नहीं जहलना चाहता था जो पहले विस यूद में हुआ अब वो समना होगा लेकिन वो लंबे समय तक यूद से दुर भी नहीं रह सकता था पूरब में जपान की ताकत फैलते जा रही थी उसने फ्रांस, इंडो, चाइना और चाइना पर कबजा कर लिया था कहाँ पर उसने फ्रांस, इंडो, चाइना पर कबजा कर लिया था एक देश है फ्रेंच, इंडो, चाइना उस पर उसने कबजा कर लिया था एक तरद समझ लो कि तीनों देश का एक भाग है बीच वाला जिसमें फ्रेंच, इंडो, चाइना एक ही जगह पा आ जाता है जपान ने हिटलर को समर्थन दिया और परल हार्बर पर अमेरिकी ठीकानों को बंबारी का निसाना बनाया तो अमेरिका भी दूसरे विश्यूद में कुद परा यह यूद मई 1945 में हिटलर की पराजे और जपान के हिरोस्मा सहर पर अमेरिकी परमानों बंब गिराने के साथ खतब हुआ हिरोस्मा पर गिराया और नागा जाईब गिराया पूरा जपान खतम मतलब जो जिसमें ज़्यादा इलाका था जिसमें ज़्यादा लोग हुआ करते थे वो सब खतम हो गया दूसरे विश्यूद के इस संशिप्त बेवरे के बाद अब हम एक बार फिर हेलमूट हेलमूट का जो सेकंड चेप्टर में पढ़े हैं हेलमूट और उसके पिता की कहानी पर वापस लोटते हैं सेकंड चेप्टर में नहीं फर्स्ट इस समत्व थिरीद पॉइंट वन में पढ़े हैं आप उपर जाओगे ये नाखसियवाद और हिटलर का उद है पहिल के भाग में आपको मिलेगा हेलमूट का उसके परिवार के बारे में कि हेलमूट के पिता एक डॉक्टर थे जिन्होंने आत्महत्या कर लिया था तब पिता की कहानी पर वापस लोटते हैं यह युद के दोरान नासिये जुल्मों की कहानी है कि किस तरह युदि के कारण उन्होंने आत्मात्या कर ली ये देखो Hitler recorded death ये बताता है कि Hitler की मौत हो चुकी है लेकिन असल में नहीं हुआ था अगले अध्याय में परहेंगे अगले अध्याय में नहीं अगले भाग में परहेंगे हम नात्सियों का नात्सियों का विस वद्रिष्टी कोन मतलब Hitler और जो उसका समाज था विचार धारा नात्सियवाद उसका विस वद्रिष्टी कोन कैसा था विस वो कैसे देखना चाहता था विस वो कितना असानी से जीतना चाहता था अगर आपको बाकी सब में डाउट हो दिक्कते हो तो आप कॉमेंट करके बता सकते हैं और नहीं तो अपना फिड़वेक विद्य कर बता सकते हैं कि कैसा पढ़ाई लगा इसके अनुसार और प्रैक्टिस करके मेहनत करके आपके लिए और अच्छा सुगम असान भासा में समझाया जा सकता हैं इंद्रजीत स्टडी पॉइंट में जुरने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद